हलो आप्टिमिस्ट्स, मुझे बहुत खुशी हुई कि आपको मेरा कॉंटेंट पसंद आया और आप एक बार फिर से वापस आए मेरा नाम है निकिता शर्मा आज की हमारी कहानी है एक ऐसे इनसान के बारे में जो चाई की दुकान चलाते हुए भी जीवन में आये संगर्शों के बाद भी इतने उचे मुकाम पर पहुँचे हैं वो सिर्फ एक चाई वाले ही नहीं बलकि एक ऑथर, एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं उनका पैशन आज उन्हें दुनिया भर में मशूर कर चुका है जिनकी जीवन की कहानी हम आज सुनने जा रहे हैं उन्होंने एक के बाद एक मुश्किलों का सामना किया लेकिन उसके बाद भी अपने मन की सुनी, अपने सपने पूरे किये उन्होंने 25 बुक्स लिखी जिनमें ड्रामा, नौवल, शौट स्टोरीज, पॉलिटिक्स और रिसर्च बुक्स भी शामिल हैं उन्हों मशूर शक्सियत का नाम है श्री लक्षमन राओ लक्षमन राओ का जन महाराश्चु के अमरावती में सन 1952 को हुआ था उन्होंने 10 वी कक्षा तक मराथी मीडियम से अमरावती में रहकर ही पढ़ाई की थी उन्हें पढ़ने का बहुत शौक था उसके बाद वो एक टेक्स्टाइल मिल में बतोर मजदूर काम करने लगे जिस मिल में वो काम कर रहे थे पावर शौटिज की वज़े से वो मिल बंध हो गई और उन्हें वापस गाउं लोट कर आना पड़ा वे गाउं वापस आकर खेती करने लगे लोग उनका मजाक उड़ाने लगे कि लोग गाउं से शहर जाते हैं ये शहर से गाउं वापस लोट आया लोग बोलते थे कि ये कभी कुछ नहीं कर पाएगा ये ताने उन्हें बहुत चुबने लगे क्योंकि वे बहुत महंती और इमानदार व्यक्ती थे उन्हें एक दिन ये बाते सुन-सुनकर गुसा आया उन्होंने अपना दस्री का सर्टिफिकेट उठाया और काम की तलाश में अपने पिताजी से 40 रुपे उधार लेकर भोपाल आ गए भोपाल में रहकर उन्होंने कुछ वक्त मजदूरी की मजदूरी करते करते उन्होंने कुछ पैसे जोड़े जब उनके पास 90 रुपे इखटे हो गए तो वे भोपाल छोड़कर 1975 में दिल्ली चले आए रहने का कोई ठिकाना नहीं था तो कुछ वक्त वे बिरला मंदर की धर्मशाला में ठहरे उन्होंने अफ़ी काबिलियत के अनुसार खूब काम ढूंडा लेकिन कहीं काम नहीं मिला कुछ वक्त बाद एक जगे उन्हें एक धाबे पर बरतन दोने के लिए रख लिया गया उन्होंने बरतन साफ करते करते एक साल निकाल दिया उन्हीं एक साल बाद एक जगे मजदूर का काम मिल गया, तो उन्होंने ढाबे का काम छोड़ कर मजदूरी करना शुरू किया, इसी तरह एक साल और निकल गया, मजदूरी करते करते उन्होंने कुछ पैसे बचाए, उनके मन में कुछ कर गुजरने का तूफान था, जो पैसे उन्होंने जोडे थे उससे उन्होंने 1947 में एक पान बीडी की दुकान खुली। उन्हें बच्पन से ही पढ़ने का बहुत शौक था और उन्हें गुलशन नंदा जी की लिखी पुस्त के बहुत भाती थी। और वे उन्हीं की तरह एक बड़ा लेखक बनना चाहते थे। जब भी समय मिलता था वे दरियागंज जाते और बहुत सी पुस्त के खरीब लाते। धीरे धीरे उन्हें और लेखको जैसे मुन्शी प्रेमचंद, जैशंकर प्रसाद और अनेक हिंदी सहित्तेकारों के बारे में भी जानकारी हुई। उन्होंने और पढ़ना शुरू किया। उन्होंने अगले दो सालों में दो पुस्त के लिख डाली। जनका नाम था रामदास और नई जमाने की नई कहाने। उनके मन में आया क्योंना इन पुस्त को प्रकाशित किया जाये। उनका गुल्शननन्द जैसा बनने का सपना अब पूरा होने जा रहा था। वे बहुत से प्रकाशिकों के पास गए परंतु जिनके पास भीवे गए उन्होंने कुछ मूल्य बताया जो पुस्त के पुशक ने उनसे कहा, Get out, you don't know what publishing is. ये बात उनके दिल में घर कर गई और उन्होंने एक बार फिर पैसा जोड़ना शुड़ू किया और कड़ी मेहनत की। उन्होंने 1989 में अपनी पहली किताब The Story of Ramdas खुद पभिश की। उनका मानना है कि भाग्य कुछ नहीं है। अपने क परतव्य की तरफ देखो और उसे सच्चे दिल और इमानदारी से पूरा करो, वो ही तुम्हारा भाग्य बनकर आता है। वे पढ़ते गए, अनेक लोगों से प्रेड़ना ली और लिखते गए, और खुद प्रकाशित भी करते गए। सन 1986 में उनकी शादी हो गई। सन 1996 में उन्होंने विश्णु दिगंबर मार्ग ITU में एक पेड के नीचे चाय बनाना शुरू किया। जो भी लोग उनकी टपरी पर चाय पीने आते थे और उन सडकों से गुजरते थे, वे उनहीं से प्रेड़ना लेते थे और अपनी पुस्तकों की किरदार चुनते थे। जब उन्होंने बहुत सी पुस्तके अनेक विश्यों पर लिख दी और अपनी चाय के साथ ही अपनी पुस्तके भी बेचना शुरू किया तो लोग बहुत सी बाते करने लगे। कुछ लोग कहते थे इतनी अच्छी किताबे सड़क पर क्या कर रही हैं। कुछ कहते ये ऐसे ही फुटाथ की किताबे हैं। कुछ लोग अश्चरे से कहते थे इस आदमी ने लिखी हैं ये किताबे। उनकी पहली किताब रामदास उन्होंने अपने गाउं के एक लड़के से प्रभावित होकर लिखी थी जिसकी पानी में डूपकर मौत हो जाती है इसी तरह उन्होंने एक सीए कर रही लड़की की जिंदगी से प्रेणना लेकर अपनी एक किताब लिखी जिसका नाम है रेणू उनमें कुछ करने का जुनून था और पढ़ने का शौक था जिस कारण उनके जजबे ने उन्हें कभी ठकने ही नहीं दिया जब धीरے-धीरे उनका नाम फैलने लगा और काम बढ़ने लगा अनिक न्यूज चानल और मागजीन उनके बारे में लिखने लगे लोग उनसे उनकी शिक्षा के बारे में भी पूछने लगे तो उन्होंने ठाना कि वे उच्छ शिक्षा भी प्राप्त करेंगे उन्होंने सामजट मानसिक्ता से उपर उठकर 40 की उम्र में बारवी, 50 की उम्र में दिल्ली विशुविद्याले से दिये और 63 की उम्र में इगनू से M.A. किया, वो कहते हैं ना पढ़ने और सीखने की कोई उमर नहीं होती, लक्षमन राउ ने इसे साबित करके दिखाया, वे रिसाइकल लेकर स्कूल और कॉलिजिस में अपनी पुस्तके बेकने जाते थे, इतनी सफलता के बाद भी वो चाय बनाते रहे, उनका मानना है कि चाय रोजगार है और किताबे उपलब दिया, उनके इरादे और सफलता इतनी दूर तक गई कि उन्हें श्रीमती इंदरा गा पियां बेच चुके हैं, उन्हें हर महीने 10,000 रुपे रोयल्टी आती है, अपनी सकारात्मक सोच और होसले के कारण लोग उनकी बाते सुनना चाहते हैं, इसी कारण बहुत से संस्थानों में उन्हें बतौर मोटिवेशनल स्पीकर बुलाया जा चुका है, उन्होंने अप अपनी महनत और कठोर परिश्रम से अपने दोनों बेटों को खूब पढ़ाया है, जिस कारण आज एक बेटा MBA कर चुका है और एक बेटा LIC एडवाइजर के रूप में काम करता है, वे अपनी किताबें अन्ने कई भाशों में भी प्रकाशित करना चाहते हैं, उनका मानना हैं कि वे गुलशन नंदा जैसा तो बन चुके हैं, अब वे शेक्स्पियर जैसा बनना चाहते हैं, अपने सपनों की एक नई उड़ान भरना चाहते हैं, इतनी शहरत और सराहना के बाद जब एक होटेल के मालिक ने उनके बारे में न्यू योप टाइम्स में पढ़ा, तो उनसे मिलने से खुद को रोप नहीं पाई, अब लक्षमन राओ उसी होटेल जिसका नाम है शांगरीला होटेल में बतौर्टी कंसल्टेंट काम करते हैं, और उन्हें हर महीने लगभग 30,000 रुपे महीना मलते हैं, कुछ कर गुजरने का जजबा अपने आप पंखों को जन उन्ही की जुबानी आप अग सतर साल के उबर में भी इतना काम कर रहे हैं, आपकी जिंदगी विश्व के लिए एक प्रेड़ना है, आप देश के युगाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे? मैं देश के युगाओं को ये ही कहना चाहता हूँ कि कभी भी किसी काम की ना अपिक्षा करें ना प्रतिक्षा करें और अपने लक्षे के तरफ देखिए, जो संभा होगा है, बहुत अश्य होगा और करते रहे हैं, साथ में शिक्षा ये बहुत महत्मा किये ग्यान, इतियास का ग्यान, बहुत ज़रूरी है, सिर्फ बाते ज़रूरी नहीं है और दुसरे को पहले समझने का प्रयास करें, खुद कुद समझाने का प्रयास नहीं करें और इसके अलावा भी जिवन में बहुत कुछ है, अपने उंपरे की हिसाब से पच्ची साल, पच्ची चब्वी साल तो अपने जिवन को बनाने के लिए लगते हैं, फिर उसके बाद एक नया बहुशे त्यार होता है पच्चास साल के बाद तो पिर आपने जो अपने जिवन में किया है, उसका परिना मिलता है तो ये मैंने अपने जीवन में बहुत कुछ अनुफर किया, मेरे जिवन में तो मैंने बहुत कडवे अनुबव लिये हैं, लेकिन गॉस अनुबव के αυτό आज मुझे पता चला कि जिवन का समय बहुत किम्ती है. तो उस समय पता नहीं चलता है लेकिन जब हमें पता चल जाता है तब ऐसा लगता है कि हमने तो अपमें जीवन का मुल्लेबान समय खो दिया है आप अज इतना प्रचलित हो गए हैं और इतने बड़े होटेल में एक टी कंसल्टन्ट का काम करते हैं आपके मनुबल का क्या कारण है अपन्यास लेकर मैं प्रकाशक के बास गया तो उन्होंने मुझे गिटाउड का फिर अब आगे क्या करना चाहिए तो अपने पैसे से हारंबर किया फिर किटावे बेशने लगा तो वो भीखने नहीं लगी फिर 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 एक चापी दो चापी तिसरी चापी फिर रामदा जब चपा तब वो थोड़ा सा भीखने लगा लेकिन एक सपना का लेकर बनने का वो एक दस-फंद्रा साल में अधुरास आई था हम इसे बहुत लोग बहुत बड़े बड़े सपने देखते हैं तो आप उन्हें क्या सालाह देना चाहेंगे अगर आपको अनुबह है तो आप कर से और हन्भव करने से होता है किसी के कहने शेया पिसी के सुनने से नहीं होता है इसे भी ओक अधर चुआ को लोग आप वह काम चांथ और वह मेरे कबना अज भी काम आ रहा है इसलिए जो लेखक बनना चाते हुनी यही कहता हूँ कि पढ़ो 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 जित्मा पढ़ सकते पढ़ो जब पढ़ोगे तो लेखनी बंद हो जाएगी और लेखनी बंद हो जाएगी तो उसके बाद फिर उपर्टर सामने आईगी कुछ सीख जो हम लक्षमन राओ के जीवन से ले सकते हैं कहीं पहुँचने के लिए जीवन में चाह होनी बहुत जरूरी है सीखने की कोई उम्र नहीं होती हमारी किस्मत हमारे कर्मों पर निर्भर होती है एक लक्ष पूरा होने का मतलब ये नहीं के हाथ पे हाथ रखकर बैठ जाए बलकि उसके बाद और उचा उड़ने के सपने देखने चाहिए और कर्म करना चाहिए जीवन में लगे रहना बहुत जरूरी है निराशा सब के जीवन में आती है लेकिन जो उससे उपर उठकर अपने सपनों की उड़ान भरने की हिम्मत रखता है वही बादलों से उपर उड़ पाता है और सफलता पाता है लक्षमन राव हमेशा कहते हैं लेखक का जन्म ही पचास साल के बाद है और उसकी जिन्दगी उसके मरने के बाद है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंज के साथ फामिली के साथ और जिनको भी आप जानते हैं और ये इंस्पिरेशनल स्टोरी शेर करना चाहते हैं उनके साथ जरूर शेर करें कॉमेंट सेक्षन में अपने व्यूज जरूर बताएगा अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए आप अपना और अपनों का दोनों का बहुत सारा ध्यान रखिए और खुश रहिए